है वेलकम बैक कि माइ चैनल सो आज में बाहर में बाहर मतलब के जारी हूं मैं बताऊंगे आप लोग को का हमें जारी हूं सो वीडियो में बने रहे है आज मैं इसमा सारा कुछ वेर किया है कि आप बहुत थेंडे गवापी देख सकते हो गाइस बिल्कुल भी दूप नहीं है आज ये संक्रांती का टाइम है गाइस संक्रांती के पहले तीन देख सकते हो आपका इस कितना थंड है अधा हवाली ले रहा है इस मैं पूरा फूल वश्यूपर में मंहीं है शायर वह देखिये मंही खडीयों के देख भई है इस जारी हम लोग आज जाने वाले हैं अमानन मंदिर में गाइस व्मानन घाट है लाचीद घाट बोते हैं इसको यह फैंस वजार की बगल में पड़ता है जो सामके है लोग पता ही चल गया होगा शो आदाट हई त्व 19 Uhr सो यह यहां पया है क्ले कर ऊप्ञेथ त्व यहां पर पानी बहुत कम रेका है बहुत कम लेधा थे हैं लेकिन समर के टायम में अफनी जा सकते हैं जुब श्वाता गहरा रेते हैं और यहां पर कंस्ट्रक्ट्ष्न तक काम भी चल रहा है कि अर्य ह crack पूल बनेगा कुछ फ्लाइवर यासा कुछ बनेगा शायद गाइस तो देखते वो फीचर में बता चलेंगा क्या बनेगा तो हम लोग अब भी फैरी का वेट करेंगे दो बजे का टाइम है गाइस हम लोग सुक्रेश्वर घाट पर आ चुके है और यह दिखिये फैरी है जो इसी फैरी से हम लोग उमानन जाएंगे टाइम हुआ नहीं है गाइस अभी तक हम लोग वेट कर रहे है टाइम का दो बजे का टाइम है तो गाइस यह लोग जो फैरी से वापस आ रहे है आइमीन उमानंद से वापस आ रहे है उमानंद टेंपल को विजिट करके वापस आ रहे है फिर यहां से लोग फिर से जाएंगे अभागे तो आढ़े टेंपल काम ए दो क्यों अप्राइस एक यह है उत्स तर्टार क्वाईट वापस प्लेन टेंट रहे है कहा आँ कर्दार्या थेंदी अभाटे तो फैरी जा चुका है हम लोगो छोरके हम लोग दोर दोर के भी पहुचने पाई मैं भाई और भावी के लिए वेट कर रहे थी भावी आएगा थोड़ी देर पाथ भावी भावी ट्दोर के उर्सों माइ बंध हे सब दोर चुँकर आए भाइ भावा ने वैं ख़ती है तो यहां से फिर से जाएंगे विर अधी घूए अधाव elli का थी वन जो Representatives करेंगे में आइ मस्त है यहाँ पे गर्मी में अच्छा लग रहा है कैसा लग रहा है चाट अच्छा है ना टेस्टी है ना यास मालागे रिभो अलोपन रिभो हम बिस्की निलागे तो अगर आप लोगो टेंपल विद्ट करना है तो आप लोगो शुक्रेशा घार करके विजित करना परेगा जो शुक्रेशा मंदिर के यहां पर दो गात है, एक लाचित गात, एक शुक्रेशल गात ही है, तो शुक्रेशल गात होकर की आपको जाना परेगा, और जो मान अदर टेंपल है, ब्राह्मपुत्र के बीच में ही है, और फैरी का चार्ज ज्यादा नहीं है, गास, 40 पर पर संट 50 जैसा कुछ है, और हम ल स्रे लाचित बांड चार्ज जाए खरते हैं, आगर टेंट बिच्वाट जाता है, अब। बाहर है, तो शुक्रेशल गात, पर परेगा, प्रोटों से थी तो जाना पर दोफें, ढर जारा थे निख्यार्यक्त आए, सुक्रेशल जाओ, पर गात्याद है, जाना दर बाहर, इस तपर विटेंगे अपर पोगेट में अब भी जा रहे हैं सो गैस यहां पर फैरी चल चुक है और हम लोग उमानन्दे के तरफ जारे है और आप देख सकते हो कहाइस कितना सुंदर व्यू है यह ब्रह्मपुत्र ने थी है जो इंडिया का इधिंक सेकेंड लॉंगेस्ट रिवर ए फर्स लॉंगेस्ट गंगा है तो मतलब आप अगर उमानंदर टेंपल विजिट करते हो तो आपको इसी वे से विजिट करना पड़ेगा साथ में ब्रह्मपुत्र का जो व्यू है आप कर पाएंगे तो मैं आप लोगों तो प्रिफर करूँगे आप उमानंदर टेंपल विजिट करें क्योंकि समर के टायम में तो बहुत पानी रहता है यहां पे और डर भी लगता है मुझे तो डरी लगता है क्योंकि पानी से तो वैससे क्योंकि मुझे सुमिंग गाइस आती शीव जी के लिए ही है और हम लोग मैं पहले एक बार जा चुकी हूँ जब मैं क्लास टैंप में थी यह से केंट टाइम जा रही हूँ हाला कि मैं गुहार्टी में रहती हूँ लेकिन ऐसा जाना नहीं होता हो बहुत कहते है ना गयास पास में है लेकिन पास के जगह कर इतना सुंदर व्यूए है आप देख सकते हूँ सब्सक्राइब कर देख रहे हूँ है और आप दूर से देख रहे हो गाइस वह रॉप हुए है उमानंद तो आइधिंक नहीं शायद उस पार इस पार से अगर आपको जो आपको बीच में जो आईलेंड जैसा कुछ दीक रहा है वहीं उमानंद वहां पर टेंपल है और जो लोग अगर आते हो तो आप रोफ हुए से उस तरह भी जा सकते हो विजिट कर सकते हो लेकिन मुझे रोपे से ज्यादा तर मुझे इस तरह से विजिट करना ज्यादा पसंद है और आप देख सकते हो यह प्रोसीजर जो बनाया गया है सो गाइस देख सकते हो आप हम लोग फाइनली पहुचने वाले हैं यहाँ पर और यह है उमानंद मंदीर यहाँ पर जो ब्रहों पुत्र के बीच में है जो लोग भी गुहाटी से यह रामंदीर गाइस यह ब्रहों पुत्र के बीचों बीच में है और आज लोग भी काप सबस्ट इस फैरी वापस चाहेगा जो लोग वेट कर रहे है ये फैरी वापस चाहेगा और हम लोगा 4.30 का टाइमिंग था तो हम लोग को ज्यादा ही टाइम लएग जाए अगर 20 हो जाता है तो फिर आपको फिर अपने प्राइवेट फैरी से वापसी करना परेगा गईट गईट वह बद्ध शुके उमानंद मंदिर में इस पार में ये दिखे लोग बहुत सार लोग बूस्त बुद्ध इस लुद्ध अभी चाहिए पार दुद्ध बुद्ध जो ना मिटा ये हुपा जैस्ट जो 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 हमें अरहे हैं यह इस सो थो यह दो मांद देंपल अभी हम लोग सीरिया चाहर रहे हैं हुआ हम लोग जा रहे है कैसा थख चुपियो बहुत बहुत सारे सीडिया यहां पर थख चुपियो और सही भी है ठंड में दर्मी लग जाएगा हुभी बहुत सीडिया चलने के बाद वहां पर हम लोग शूव ख़ोल करके उसके बात मैंने यह फूल लिया मंदीर में चलाने के लिए फिर मंदीर के तरफ हम लोग एंट्री करते हैं और काफी लाइन था गाइस बहुत वीड था और जैसे की जारे की अंदर में तो पता नहीं चल रहा था ऐसे अंदर चलते हुए लेकिन बहुत लाइन लंबाद था गाइस अब देख सकते हैं यहां पर कुछ लोग गाइस बाहर से मतलब ऐसे वीजिट करके जा रहे थे लेकिन हम लोग लाइन में लगे हुए थे काफी टाइम से जो ते ना हम पूरा तो अगया है यहां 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 दो आप लोगों को दिखा पाई उसके बात नहीं दो आप है हम लोग मंदीर दर्शन करते करते हैं शाम हो चुका है पूरी तरह बहुत भी था अंदर में और अंदर में वीडियो करना लाओ नहीं था मुबाइल कुछ भी अलाओ नहीं था तो यह दिखिए बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग भी आकर कि विजिट किजिए उमानन दंदी हम लोग वहां से निकल गए और जैसे कि आप देख पा रहे हो हम लोग प्राइविट फेरी के लिए जा रहे थे उसके बाद काफी लोग थे यहां पे भी फिर आम लोग उपर की तरफ के तो हम लोग वीडियो का मजा लेना था तो यह आप देख पा रहे हो यहां रात के ताइम में तो काफी थन था और भी जाथा लेकिन हम लोग थन से लिए गाइस काफी भूब लगा हुआ था और घर में जाके फिक डिनर करना नहीं था और काफी टाइम भी हो चुका था तो मेरा ब्लॉक आज का इतना है गाइस वीडियो अच्छा लगे तो ग्लाइस प्लाइस सब्सक्काइब करते हैं था था